सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपकी crack exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 4 December के इंपॉर्टेंट current affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में हुरुन लीडिंग वेल्थ वुमेन 2020 की सूची आई है और उसके अनुसार सबसे अमीर भारतीय महिला कौन है? तो आंसर होगा रोशनी नाडर मल्होत्रा। तो अभी हाल ही में जारी Kotak wealth Hurun leading wealth women 2020 की सूची के अनुसार एचसीएल टेक्नोलॉजी की चेयरपर्सन है ये रोशनी नाडर मल्होत्रा और ये 54,850 करोड़ की नेटवर्थ के साथ सबसे अमीर भारतीय महिला है। जबकि बायोकॉन की जो चेयरपर्सन है किरण मजूमदार शॉ, ये दूसरे स्थान पर है और तीसरे नंबर पे है यूएसवी की चेयरपर्सन लीना गांधी तिवारी। तो इस प्रश्न से रोशनी नाडर मल्होत्रा का नाम याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में जारी टॉप टेन पुलिस थानों की सूची में पहले स्थान पर कौन सा थाना है? तो आंसर होगा नांगपोक सेकमई थाना, जो कि मणिपुर का है। तो अभी गृह मंत्रालय ने, गृह मंत्री कौन है हमारे? अमित शाह। तो अभी गृह मंत्रालय ने देश में 2020 के टॉप टेन पुलिस थानों की सूची जारी की है और इसमें टॉप पे है मणिपुर के थोबल जिले का नांगपोक सेकमई थाना, जबकि दूसरे स्थान पे है तमिलनाडु के सेलम जिले का एडब्ल्यूपीए सुरमंगलम थाना और तीसरे स्थान पर है अरुणाचल प्रदेश के चांगलांग जिले का खारसांग थाना। बढ़ते आगे। फिर है लैब में प्रोड्यूस हुए मीट की बिक्री को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बन गया? तो आंसर होगा सिंगापुर। तो अभी सिंगापुर में लैब में प्रोड्यूस हुए मीट को मंजूरी मिलने के साथ ही एक ऐसे भविष्य की नींव रख दी गई है जिसमें जानवरों की हत्या किए बिना ही मांस उत्पादन होगा। तो कंपनी के अनुसार लैब में बनाए गए इस मीट में पारंपरिक मीट के बराबर ही पोषक तत्व होंगे, उसका स्वाद भी वैसा ही होगा। तो सिंगापुर के इस कदम को ऐतिहासिक कदम माना जा रहा है जिससे जानवरों की हत्या पर रोक लग सकेगी और पर्यावरण संरक्षण में मदद मिलेगी। बाकी बात सिंगापुर की है तो ये रहा मैप में सिंगापुर, कैपिटल सिंगापुर सिटी है, करेंसी है सिंगापुर डॉलर, प्रेसिडेंट है हलीमा याकूब और यहाँ के भी नए प्रधानमंत्री बने थे, उनका नाम है ली हसैन लॉन्ग। बढ़ते आगे। अच्छा गाइस, एक इंपॉर्टेंट सूचना आप सभी के लिए। अभी आपको पता है दो दिन पहले हमने जो स्पोर्ट्स रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनका एक ऑडियो तैयार किया था, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को एक ही ऑडियो में। तो उस ऑडियो में एक प्रॉब्लम आ गई थी, उसमें बैकग्राउंड नॉइस काफी आ रही थी। तो जैसा कि आप लोगों ने कहा कि उसमें काफी ज्यादा बैकग्राउंड नॉइस आ रही है तो उसको अच्छे से सुन नहीं पा रहे, तो फिर उस वाले ऑडियो को डिलीट करके फिर से नया वाला ऑडियो अपलोड किया गया। तो अब आप उसको सुन लीजिएगा, आपको ऑडियो बिल्कुल क्लियर सुनाई देगी। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता देता हूँ, स्पोर्ट्स रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे उन सभी क्वेश्चंस पे एक ऑडियो तैयार किया गया था, तो वो आप जरूर सुन लीजिएगा ताकि सारे स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एक साथ क्लियर हो जाए। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में अंतरराष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 3 December को। हर साल 3 December को विश्व स्तर पर ये international day of person with disabilities के रूप में मनाया जाता है। और थीम क्या रही इस बार की? Building back better towards an inclusive, accessible and sustainable. अच्छा, डेज की बात है तो अभी 1 December को हमने मनाया वर्ल्ड एड्स डे। 1 December को ही बीएसएफ ने अपना छप्पनवा स्थापना दिवस मनाया और नागालैंड का स्थापना दिवस भी 1 December को मनाया गया था। फिर 2 December को 3 इंपॉर्टेंट डे हमने मनाए। एक तो विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, एक राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस और एक अंतरराष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस। तो ये अब ध्यान रखते हुए चलना आप साथ के साथ बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में मसाला किंग कहे जाने वाले एमडीएच के मालिक का भी निधन हो गया, उनका नाम बताइए। तो आंसर होगा धर्मपाल गुलाटी। तो अभी मसाला किंग कहे जाने वाले एमडीएच के मालिक धर्मपाल गुलाटी का भी निधन हो गया। तो इनको आपने जरूर देखा होगा, टीवी में जो एमडीएच मसाले का एडवर्टीजमेंट आता है वहां पे आपने जरूर देखा होगा, लेकिन अब इनका नाम भी ध्यान रखना क्योंकि अभी इनका निधन हो गया। इनका जन्म 1923 में पाकिस्तान के सियालकोट में हुआ था। उन्हें दालाजी और महाशय जी भी कहा जाता है और 2019 में पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था इनको। बाकी के गोपाल कृष्णन आरबीआई ने रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का पहला अध्यक्ष इनको बनाया अभी। और डेविड प्रोब्स ब्रिटिश अभिनेता थे, इनका भी अभी निधन हो गया। यशवर्धन कुमार सिन्हा मुख्य सूचना आयुक्त, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बने ये। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में किसने भारत का पहला विश्व स्तरीय प्रीमियम ग्रेड पेट्रोल ऑक्टेन 100 को शुरू किया? तो आंसर होगा आईओसीएल ने, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। तो अभी हमारे जो केंद्रीय पेट्रोलियम, नेचुरल गैस और स्टील मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पहला स्वदेशी रूप से तैयार किए गए विश्व स्तरीय प्रीमियम ग्रेड पेट्रोल 100 ऑक्टेन को लॉन्च किया। ये जो ऑक्टेन 100 पेट्रोल है ये इंजन को उच्च गुणवत्ता और शक्ति प्रदान करेगा। तो ब्रांड XP 100 के रूप में इस प्रीमियम ग्रेड पेट्रोल को उपलब्ध कराया जाएगा। और अभी इसे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा उत्तर प्रदेश के मथुरा रिफाइनरी में तैयार किया गया। अच्छा, आईओसीएल की बात करेंगे, स्थापना 1959 में हुई। इसके वर्तमान में चेयरपर्सन है श्रीकांत माधव वैद्य। ये कुछ समय पहले नए बने थे, याद रखना इनका नाम भी। बढ़ते आगे।
फिर अभी हाल ही में किस देश ने जलवायु आपातकाल की घोषणा की है? तो आंसर होगा न्यूजीलैंड ने। तो अभी न्यूजीलैंड ने जलवायु आपातकाल की घोषणा करने के साथ ही 2025 तक अपने सार्वजनिक क्षेत्र को कार्बन न्यूट्रल बनाने की भी घोषणा कर ली है। तो इस घोषणा के बाद न्यूजीलैंड अब उन 32 दूसरे देशों में शामिल हो गया है जिन्होंने जलवायु आपातकाल की घोषणा की है। अब बात न्यूजीलैंड की है तो ये रहा मैप में न्यूजीलैंड, कैपिटल वेलिंगटन है, करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर और प्रधानमंत्री जेसिंडा अर्डर्न है। अभी आपको याद होगा न्यूजीलैंड के सांसद हैं डॉक्टर गौरव शर्मा और वो विदेशी धरती पर संस्कृत में शपथ लेने वाले भारतीय मूल के दूसरे सांसद बन गए थे। उसके अलावा वुमेन बिग बैश लीग में 100 छक्के लगाने वाली पहली खिलाड़ी बनी थी सोफी डिवाइन, जो कि न्यूजीलैंड की प्लेयर हैं। और न्यूजीलैंड के एक प्लेयर का नाम और याद रखो, रॉस टेलर का नाम। तो क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में सौ सौ मैचेस खेलने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बने ये। उसके अलावा प्रियंका राधाकृष्णन का नाम हमने पढ़ा था, न्यूजीलैंड की पहली भारतीय मूल की मंत्री बनी थी ये। तो ये नाम ध्यान रखें आप, बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में किसे महिंद्रा ग्रुप के अध्यक्ष समूह रणनीति यानी कि चेयरमैन ग्रुप स्ट्रेटजी के रूप में नियुक्त किया? तो आंसर होगा अमित सिन्हा को। और ये किनका स्थान लेंगे? अनीश शाह का स्थान लेंगे। बाकी वर्षा जोशी राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की नए अध्यक्ष बने, उत्पल कुमार सिंह लोकसभा के नए महासचिव बने और रेणु देवी, आपको पता है ना बिहार की पहली महिला उप मुख्यमंत्री बनी है ये। वैसे तो बिहार में दो डेप्यूटी सीएम बने, एक तो ये हो गई रेणु देवी और एक है तार किशोर प्रसाद। और अभी बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष बने थे कौन? विजय सिन्हा, उनका नाम भी याद रखना। और महिंद्रा ग्रुप के सीईओ कौन है? आनंद महिंद्रा है। बढ़ते आगे। फिर हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी को टाइम मैगजीन की पहली किड ऑफ द ईयर चुना गया है? तो आंसर होगा गीतांजलि राव को। तो 15 साल की हैं ये भारतीय अमेरिकी आविष्कारक गीतांजलि राव, जिनको टाइम मैगजीन की पहली किड ऑफ द ईयर चुना गया है। तो इनका नाम ध्यान रखना, गीतांजलि राव। बाकी अरहम ओम तलसानिया दुनिया के सबसे कम उम्र के कंप्यूटर प्रोग्रामर बने थे, ये गुजरात से हैं, छह साल इनकी उम्र है। और अभिजीता गुप्ता दुनिया के सबसे कम उम्र के लेखक के रूप में इनको मान्यता मिली थी। और एवा मुर्तो एक दिन के लिए फिनलैंड की प्रधानमंत्री बनी थी ये। वैसे फिनलैंड की प्रधानमंत्री कौन है? सना मारिन है। बढ़ते आगे। फिर है नवंबर 2020 में जारी आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन सा देश टॉप पे रहा? तो आंसर होगा इंग्लैंड। तो अभी आईसीसी ने टी ट्वेंटी रैंकिंग जारी की थी जिसमें इंग्लैंड टॉप पे रहा है। आपको बता दूं 2018 से इंग्लैंड टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी इयन मॉर्गन के हाथ में है। अब देखो जो इंग्लैंड है वो टी ट्वेंटी रैंकिंग में तो टॉप पे रहा, वनडे रैंकिंग में भी ये टॉप पे रहा है, जबकि टेस्ट में ये चौथे स्थान पे रहा है। मैं आपको तीनों बता देता हूँ। टी ट्वेंटी में तो इंग्लैंड टॉप पे है जबकि भारत तीसरे स्थान पे है।
वनडे में भी इंग्लैंड टॉप पे है, भारत दूसरे स्थान पे है और टेस्ट रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया टॉप पे है, उसमें भारत तीसरे स्थान पे है। अच्छा, आईसीसी मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसका हेडक्वार्टर दुबई में है, सीईओ मनु साहनी है और चेयरमैन अभी बन गए ग्रेग बार्कले, न्यूजीलैंड से ये। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में न्यूजीलैंड क्रिकेट के नए अध्यक्ष कौन बने? तो आंसर होगा मार्टिन स्नेडन। तो अभी मार्टिन स्नेडन ये न्यूजीलैंड क्रिकेट के नए चेयरमैन चुने गए हैं और ये किनकी जगह लेंगे? ग्रेग बार्कले की ये जगह लेंगे। अच्छा, ग्रेग बार्कले नाम आपने जरूर सुना होगा, कम से कम अभी पीछे वाले क्वेश्चन में तो सुना ही होगा, क्योंकि अभी ये आईसीसी के नए चेयरमैन बन गए हैं ग्रेग बार्कले, तो इनका नाम भी आप ध्यान रखना। बाकी जैक सुलिवन ये अभी अमेरिका के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बने। एंटनी ब्लिंकेन अमेरिका के नए विदेश मंत्री बने और संगीता श्रीवास्तव इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति, वाइस चांसलर बनी है। तो इस प्रश्न से एक तो मार्टिन स्नेडन का नाम याद रखना। बढ़ते आगे। फिर अभी हाल ही में एस एंड पी ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? तो आंसर होगा माइनस का नाइन परसेंट। और अभी कल ही हम लोगों ने पढ़ा है, ओईसीडी ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया था? माइनस का 9.9 परसेंट। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? तो आंसर होगा संगीता श्रीवास्तव। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज एक बार फिर से याद दिला दूं, अगर वीडियो अच्छा लगा है और आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक करना भूल गए हैं, तो प्लीज इसे लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो के लिंक को एक बार शेयर जरूर कर देना। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का Quiz बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि Quiz में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग Quiz लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन current affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन current affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको Quiz, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं current affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.